Hello friend, how are you, कैसे हैं आप लोग? I hope all is well. तो देखिए, सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेज है, ठीक है, प्योर गवर्नमेंट जॉब है और सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है ये। और इसने देखिए BTECH और MBA, BTECH और MBA वालों के लिए वैकेंसी निकाली है। और इसमें क्या है, जो एक्सपीरियंस वाले बंदे हैं, अगर आपने BTECH किया है, दो से चार साल, पाँच साल, दस साल का एक्सपीरियंस है, तो आपके लिए बहुत बेहतरीन सैलरी पैकेज दे रहे हैं ये। अब देखिए, जो मैं बता रहा हूँ वो आप देख लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आप एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई ज़रूर करिएगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। एक बार अगर आपकी जॉब लग गई तो आपके सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, ठीक है। और MBA किया हो आपने या पीजी डी एम किया हो, यानी post graduation डिप्लोमा in management, या तो बी BTECH, ठीक है, और एम टेक वालों के लिए भी वैकेंसी है। अब देख लीजिए, सीनियर मैनेजर एचआर, ठीक है, ये वैकेंसी निकली है जनरल के लिए। और इसमें देखिए ये MBA मांग रहे हैं, ठीक है, और आपका पचपन परसेंट मार्क्स मांग रहे हैं जनरल के लिए केवल ये, ठीक है। लेकिन बारह साल का एक्सपीरियंस, अगर आपने MBA किया है और बारह साल का अगर आपको एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो इसमें आप अप्लाई कर दीजिए। और एक मांग रहे हैं टेक्निकल मैनेजर, टेक्निकल मैनेजर की वैकेंसी है ओबीसी के लिए, ठीक है। और ये सिविल, सिविल में मांग रहे हैं B BTech degree, B BTech degree हो आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में, पचपन परसेंट मार्क्स हो, ठीक है, और नौ साल का एक्सपीरियंस हो आपको, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद अगर ये देख लीजिए, एक आपके लिए है परचेज ऑफिसर, ये जनरल की एक और ओबीसी के लिए एक सीट है, ठीक है। अब ये क्या है, ग्रेजुएट इंजीनियरिंग हो, ठीक है, ग्रेजुएट इंजीनियरिंग बी BTECH हो, ठीक है, और MBA अगर आपने किया है तो आपका प्रेफर्ड, और दो साल का केवल एक्सपीरियंस मांग रहे हैं इसमें, मतलब आपने बी BTECH किया हो किसी भी ट्रेड में, ठीक है, और या तो फिर आप साइंस ग्रेजुएट हो और प्लस आपने MBA किया हो, दो साल का एक्सपीरियंस है, तो आप इसमें एलिजिबल हैं। और एक है ऑफिसर एचआर एमएस, यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ठीक है, इसके लिए ये मांग रहे हैं बी BTECH हो कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पचपन परसेंट मार्क्स हो, ठीक है, और दो साल का आपको web based system software development या वेब का आपको अगर एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर है पर्सनल ऑफिसर, इसमें देखिए ये MBA मांग रहे हैं, ठीक है, और दो साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। और एक है अकाउंट ऑफिसर, अकाउंट ऑफिसर के लिए ये कॉमर्स ग्रेजुएट मांग रहे हैं जिन्होंने सीए या आईसीडब्ल्यूए किया हो, दो साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, ठीक है।
उसी तरह है ये deputy engineer deputy engineer ceramic ceramic है, ठीक है। अब देख लीजिए ये बी BTECH है, मेटलर्जी इंजीनियरिंग या क्रेमिक इंजीनियरिंग से आपने BTECH किया है, दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मांग रहे हैं, डिप्टी इंजीनियर, ये पोस्ट है ओबीसी के लिए निकली है ये, ठीक है। इसमें ओबीसी केवल आवेदन कर सकते हैं और ये बी BTECH मांग रहे हैं पचपन परसेंट मार्क्स, ठीक है, और दो साल का केवल एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और अगर आपके पास एमटेक की डिग्री है इलेक्ट्रिकल में तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा, मतलब अगर आपने एमटेक किया है तो आपके लिए प्रेफरेंस है। और फिर देख लीजिए सीनियर मैनेजर मार्केटिंग मांग रहे हैं, ठीक है, ये जनरल के लिए एक पोस्ट है और ये MBA मांग रहे हैं पचपन परसेंट, ठीक है, लेकिन बारह साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, बारह साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं भैया, सैलरी भी तो इनकी लाखों में है। तो आप देख लीजिएगा कि अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है, ये डिग्री है, तो आप इसमें अप्लाई कर दीजिए। और ये टेक्निकल मैनेजर जनरल के लिए निकली है, टेक्निकल मैनेजर प्रोडक्शन, इसमें मैकेनिकल इंजीनियर मांग रहे हैं बी BTECH, ठीक है, लेकिन नौ साल का एक्सपीरियंस, नौ साल का अगर आपको एक्सपीरियंस है प्रोडक्शन का तो आप इसमें अप्लाई करिए, ठीक है। फिर है assistant engineer, assistant technical manager, cloud technical architect on contract basis, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ले रहे हैं और इसमें एससी के लिए जगह निकली है, केवल एससी इसमें आवेदन कर सकते हैं। और B BTech electronics and communication पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए और छः साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, ठीक है। और एक्सपीरियंस इनका development M I S system administration, ये आप लोग समझ सकते हैं कि ये क्या मांग रहे हैं जो लोग BTECH किए हैं, एमटेक किए हैं। और देख लीजिए डिजायरेबल ये है कि MTech in electronics telecommunication computer science ये डिजायरेबल है, मतलब इनको प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है। और एक ओबीसी के लिए दो वैकेंसी निकली हैं, ये डिप्टी इंजीनियर स्मार्ट सोल्यूशन, ठीक है, ये B BTech electronics communication computer science में मांग रहे हैं पचपन परसेंट मार्क्स, ठीक है, पचपन परसेंट मार्क्स मांग रहे हैं। और अगर आपने MBA किया है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है। उसी तरह ये ओबीसी की एक वैकेंसी और निकली है, डिप्टी इंजीनियर क्रेमिक, ठीक है, तो इसमें भी क्रेमिक इंजीनियरिंग होती है, ये बी BTECH वालों के लिए है और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन्हें प्रोडक्शन में। तो ये इसका मैं पूरा नोटिफिकेशन का लिंक दे दूंगा और कैसे अप्लाई करना है उसका भी लिंक दे दूंगा, मेन वेबसाइट जो इनकी है, ठीक है, उसका भी लिंक दे दूंगा, तो आप जाके वहां से देख लीजिएगा। उसी तरह ये देखिए पूरे सबके लिए निकली है, वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूँ, आप देख लीजिएगा पूरा इसमें, ठीक है। जो वैकेंसी आपको सही लगे आप उसमें अप्लाई करिएगा, लेकिन अप्लाई जरूर करिएगा, मौका मत छोड़िएगा, ठीक है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, सेंट्रल गवर्नमेंट जानते हो हर छः महीने बाद टी ए डी ए बढ़ता ही है इनका। अब पे स्केल देख लें तो देख लीजिए, the एज लिमिट के हिसाब से इनका पे स्केल है, ठीक है। अगर आपकी बयालीस साल की उम्र है, मैक्सिमम ये बयालीस साल मांग रहे हैं, तो पंद्रह पॉइंट थ्री एट लाख पैकेज मिल सकता है आपको पर एनम का, ठीक है। पंद्रह लाख का मतलब है कि आपका इन हैंड तकरीबन डेढ़ लाख तक जाएगा, ठीक है। और ये सीटीसी है कॉन्ट्रैक्ट पोस्ट के लिए, और रेगुलर जो पोस्ट है इसमें उसके लिए सत्रह लाख, सत्रह लाख का भी जोड़ लीजिए, पौने दो लाख तक का आपका पैकेज मतलब सैलरी मंथली जाएगी, ठीक है। और अगर आपकी एज तीस साल के अंदर है तो आपको पैकेज मिलेगा नाइन पॉइंट नाइन फाइव, ये है रेगुलर पोस्ट के लिए, ठीक है, जो रेगुलर रहेगी सरकारी, बिल्कुल प्योर सरकारी, ये कॉन्ट्रैक्ट पोस्ट के लिए, ठीक है। तो इसका आप देख लीजिए। अब इसमें है कंसोलिडेटेड पे है ये पर मंथ, एज लिमिट इसको समझ लीजिएगा आप, ठीक है। और ये जो है बाईस आठ दो हज़ार बाईस, मतलब बाईस अगस्त तक आप अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो आप जल्दी से इसको पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और इसमें नॉन रिफंडेबल बैंक ड्राफ्ट पाँच सौ रुपये लगेगा, ठीक है। सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के नाम पे होगा वो, ठीक है, या ऑफलाइन मोड में होगा, ठीक है। और इसमें पूरा दिया हुआ है, आप समझ लीजिएगा। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जगह है, आप भर लीजिए इसको, बढ़िया रहेगी, आपकी ज़िंदगी बन जाएगी इसमें, ठीक है। जो लोग मेरे चैनल में नए आए हैं तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दिया करिए और अपने मित्रों को शेयर भी कर दिया करिए। मुझे काफ़ी इनबॉक्स आते हैं कि सर एक्सपीरियंस वालों के लिए आप कम बताते हैं, तो मैं एक्सपीरियंस वालों के लिए ही लाया हूँ ये वैकेंसी कि जो एक्सपीरियंस बंदे हैं उनका भी कुछ भला हो जाए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह जॉब और कैरियर से रिगार्डिंग बढ़िया खबर के साथ। जय हिंद, जय भारत।